morbi bridge हादसे ने लोकल बॉडी के अधिकारियों के भ्रष्टाचार को उजागर कर दिया है। इस मामले में एक नया खुलासा हुआ है कि morbi नगर पालिका ने बिना टेंडर के ही एक घड़ी बनाने वाली कंपनी को पुल की मरम्मत के लिए दो करोड़ का ठेका दे दिया। ये ठेका मार्च में जारी हुआ था। इसके दस्तावेज सामने आए हैं। ये ठेका पुल में लगे कुछ पुराने तारों को बदलने के लिए जारी किया गया था। हालांकि रिनोवेशन के दौरान यही काम नहीं हुआ है। मामले सामने आने के बाद नगर पालिका के अधिकारी भी मामले को तोड़ मरोड़ कर पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। इस हादसे का पूरा ठिकरा केवल कंपनी के अधिकारियों व कर्मचारियों पर फोड़ने का प्रयास पूरी तरह किया जा रहा है। हालांकि इसमें कुछ लोग सक्सेस भी होना चाहते हैं। हालांकि एसआईटी की प्राथमिक जांच में ये पूरा गोरखधंधा उजागर हो चुका है। इसके साथ ही मामले से जुड़े कई अन्य सवाल भी सामने आए हैं।